जेहिन दोस्तो, दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियान देई होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Food Corporation of India यानिके भारतिय खाद्य निगम भारती 2022 के बारे में जो की आपकी Assistant Grade 3 की Post पर निकाली है इसमें आपकी सबसे अधा Vacancy Assistant Grade 3 के लिए है और ये जो आपकी पूरी की पूरी Vacancy है ये Category 3 के अंतरगत रखी गई है तो आप वीडियो को देखते रहिए अगर आप ये सब जानकारी बिना किसी प्रोब्लम के जानना चाते है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्ते यहाँ पर अभी जो वीडियो में देख पारे हैं हमारी Official Website JobsGyan.in है जिसके उपर आप लोग करने किसी बर्तिक अपडेट पाने के लिए भी विजिट कर सकते है अभी के लिए मैंने आपको डिरेक्टली लिंक दिया है इस पोस्ट का तो जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे आपके सामने ये जानकारी आ जाएगी यहाँ पर आपको आना है और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार फटाफट से लाइक कर दे क्योंकि आपके लाइक करने से काफी सारा मॉटिवेशन मिलता है ताकि मैं आपके लिए आगे भी इस पर करके अपडेट लेकर करके आता रहूँ अब चली यहाँ पर आते हैं और जानते हैं इसके बारे में तो आप यहाँ पर पहले इस ओफिसल नोटिफिकेशन से देख लीजे इस ओफिसल जो यह नोटिफिकेशन है इसका अनॉंसमेंट इंप्लॉइमेंट नियूज पेपर में जल्दी 3 सितंबर को बेसिकली होने वा इसको apply link activate हो मैं आपके लिए form fluff की वीडियो बनाऊं तो आपको मुझे comment करके बताने कि इस तरह में form fluff की वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए आपके comment के ओपर depend रहे करके मैं आपके लिए form fluff की वीडियो बनाऊंगा या फिर नहीं बनाऊंगा आपकी choice के according now guys मैं आपको एक special जानकारी देना चाहूंगा और यह जानकारी आपके लिए बहुत खास होने वाली है इसलिए आप इस part को बिल्कुल भी skip मत कीजेगा तो दोस्तों यह सवाल पूछना आपसे बनता नहीं है कि क्या आप jobs के लिए देख रहे हैं क्योंकि यह obvious है आप यहाँ पर इस वीडियो के उपर है तो इसका मतलब है कि आप jobs के लिए देख रहे हैं बट अगर मैं आपसे यह कहूँ कि आप एक click में आपके jobs के काफी करीब पहुंश सकते हैं तो यह आपने सई सुना जीहां आप पहुंश सकते हैं क्योंकि अनकैडमी आपके लिए लेकर क्या आया है engineering jobs by अनकैडमी यानिके आपके ले की YouTube चैनल लेकर के आया है engineering jobs by अनकैडमी जहां पर यह YouTube चैनल आपको daily job updates तो provide कराएगा ही साथ ही आपको यहाँ पर help करेगा upskill yourself with free content by teaching you about software such as AutoCAD, SolidWorks, मतलब analysis तो यह सभी चीज़े आपको यहाँ पर जानने को मिलेगी और यहाँ पर मैं आपको बता दू कि जैसे कि daily job updates है by जो की ANU, interview preparation and linkedin mystery, learn latest technology जैसे कि building your our drones, vehicle teardowns and a lot more यह सभी चीज़े आपको यहाँ पर free में इस YouTube channel के उपर जानने को मिलने वाली है, so if you want to get job ready and get placed, this is your one stop shop, जी हाँ आपने सही सुना, अगर आप job पाना चाहते हैं और पहले सुना चाहते हैं कि हाँ मुझे job मिल भी जाए तो यह आपके एक best stop है जो पाने का और मैं यहाँ पर आपको यह भी पता दू कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जो मैंने पर दिक एक शोवे सस्क्राइबर पर एक हजार रुपए वाउचर जीतने का मौका है तो इस मौके को बिल्गुल भी जाने मत दीजे, सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और चैनल सब्सक्राइब करने पर अगर आप 100 हुए तो आपको यहां पर 1000 रुपे का Amazon voucher जीतने का मौका बनेगा तो जाइए और subscribe कर लिजे, कोई सवाल डाउट हो तो प्यूच लिजेगा तो यह जो आपको notification है, इसमें आप देख सकते हैं आपकी post है, जेई सिविल इंजिनरिंग की यह आपकी total post यहां पर निकाली गई है अगर आपकी कुल vacancy की बात करें, तो जो मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया वो आपकी 5043 इसके अंदर निकाली गई है यहां पर दोस्तों आप salary भी जान सकते हैं कि कौन सी post पर आपको क्या salary दी जाएगी तो जो आपकी जेई civil की post है, इस पर आपको 34,000 रुपे से लेकर के 1,34,000 रुपे दिया जाएंगे जो जेई electrical की post है इस पर भी आपको same salary मिलेगी इस टनगरेड 2 की post पर आपको 30,500 रुपे से लेकर के 88,100 रुपे दिया जाएंगे एजी 3 की जो भी post है इन पर आपको 28,200 रुपे से लेकर के 89,200 रुपे दिया जाएंगे इसके अलावा यहाँ पर जो आपकी age limit है वो भी आप जान सकते हैं जेई की post पर आपकी maximum age limit 28 साल है जो की 1 अक्टूबर सोरी 1 अगस 2020 तक काउंट की जाएगी एन जो इस टनगरेड 2 की post है इस पर age limit आपकी maximum 25 साल है और age 3 की post पर आपकी age limit 27 साल maximum रखी गई है और मैं आपको यह बता दूँ कि जो age limit है यह general candidate के पर applicable होगी क्योंकि government rules के according SCST candidate को 5 साल की और OBC को 3 साल की age के अंदर छूट दी जाएगी अब चली जो बागी की आपकी post वाई जानकारी हो मैं आपको यहाँ पर अच्छे से सरल वे में हमारी website से बताता हूँ उसके पहले आप यहाँ पर application fees जान लीजे यूर यानि के general OBC EWS को 500 पे fees पे करनी है SCST week long के लिए कोई fees नहीं है यह category candidate free में apply कर पाएंगे अब आप यहाँ पर जो मैंने आपको vacancy की जानकारी दी stable के अंदर थोड़ा और अच्छे वे में सरल वे में यहाँ से जानकारी confirm कर सकते है अब बात आती है आपकी qualification की post wise तो जेई civil की post पर apply करने के लिए आप से degree in civil engineering मांगिए अगर आपके पास यह नहीं है तो आपको दूसरा विकल्प यह दिया है कि आपके पास diploma हो civil के अंदर और एक साल का experience हो तो आप तब भी यहाँ पर apply कर पाएंगे तो दो विकल्प है आपके पास इसमें apply करने के इसी परकार से जेई electrical mechanical पर apply करने के लिए आप से degree in electrical या फिर आपके पास degree in mechanical होना चाहिए या फिट डिप्लोमा इन इलेक्टिकल बेसिकली यह यह कि या तो आपके पास डिग्री हो इलेक्टिकल मेकनिकल के अंदर अगर डिग्री नहीं है तो आपके पास डिप्लोमा हो इलेक्टिकल मेकनिकल में और साथ ही आपके पास अलग से एक साल का एक्सपिरेंस होना चाहिए इस्टनगरे 2 की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए graduate degree मांगी है साथ यहाँ पर आपसे जो short hand है वो भी मांगा है जिसमें की English typing अगर आप करेंगे तो आपकी 40 word per minute speed रहनी चाहिए तो यह आपने यहाँ पर जाना यहाँ पर जो आपको बोले कि 40 word per minute and 80 word per minute in English typing and short hand respectively यह basically आपकी speed रहनी चाहिए AG3 की post पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी general की है इस पर graduate degree मांगे किसी भी discipline में with proficiency in use of computer यानि के computer के knowledge आपको अच्छी होनी चाहिए AG3 account पर अप्लाई करने के लिए bachelor जो कि आपने commerce के अंदर की हो और computer के knowledge भी आपको होनी चाहिए AG3 technical पर अप्लाई करने के लिए आपके पास दो विकल्प है क्या तो आप BSC in agriculture से की हो तो आप अप्लाई कर सकते हो तो आपके पास तीन विकल्प है इस पर अप्लाई करने के AG3 डिपोर्ट पर अप्लाई करने के लिए graduate degree मांगी है किसी भी discipline में और computer के knowledge आपको होनी चाहिए AG3 हिंदी पर अप्लाई करने के लिए आप से degree मांगी जो कि आपने हिंदी main subject से की हो and साथ जो अलग detail है वो भी आप यहाँ पर देख सकते है fees की जानकारी आप यहाँ पर जान चुके हो age limit की जानकारी आप यहाँ से confirm कर लीजिए salary के बारे में आप यहाँ पर देख लीजिए कि कौन सी post पर क्या salary आपको दी जाएगी selection जो आपको किया जाएगा वो यहाँ पर आपका online computer based test interview training के दुवारा किया जाएगा तो यह आपने यहाँ पर इसके बारे में जाना जो आपकी category 3 की post है यह जो जितनी भी vacancy मैंने आपको बता यह category 3 के अंदर है इसमें आपका online test होगा phase first और phase two इसका जो pattern है वो यहाँ पर अभी expectedly दिया गया है तो यह जानकारी आपने जानी अभी यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको दी है इनमें अगर आपको कोई भी सवाल कोई भी doubt है तो आप comment के मादियम से पोच लीजेगा मैं कोसिस करेंगा कि जितनों जल्दी हो सके उतना जल्दी आपको answer करूँ और सभी comment का answer कर पाऊ तो और अगर आपको इस जानकारी अच्छी लगी है पसंद आई है तो वीडियो को अगर आपने अभी तक like नहीं किया तो फटा फट से like कर दे and channel को subscribe करके bell icon को on कर ले thanks for watching जै हिंद